हाय, मैं हूँ योशु। मायापुरी न्यूज बुलेटिन में आपका स्वागत है। ट्विटर पर एक ट्रेंड चल रहा है जहां बॉलीवुड सेलिब्रिटीज 90 से अपनी फेवरेट मूवीज का नाम बता रहे हैं। वहीं वो आगे और सेलिब्रिटीज को भी नॉमिनेट कर रहे हैं सेम ट्रेंड करने के लिए। akshay kumar ने बताया कि उनकी फेवरेट मूवी 90 से संघर्ष और अंदाज अपना अपना है। वहीं अजय देवगन ने बताया कि उनकी फेवरेट मूवी जख्म है। अभिषेक बच्चन ने कहा कि उनकी फेवरेट मूवी अमिताभ बच्चन जी की अग्निपथ है। हाल ही में गुलाबो सिताबो के मेकर्स ने ओटीटी प्लेटफॉर्म पर अपनी मूवी की रिलीज अनाउंस की। वेल, इससे कंपनी इनॉक्स मूवी थिएटर्स इतनी ज़्यादा खुश नहीं दिखी, क्योंकि इसके बाद ही उन्होंने एक स्टेटमेंट रिलीज़ किया ये कहते हुए कि मूवीज़ डायरेक्टली ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज़ ना करे और थिएटर्स से अपना पुराना रिश्ता और पार्टनरशिप ना तोड़े। बॉलीवुड एक्टर akshay kumar ने काफ़ी बड़े-बड़े डोनेशंस किए हैं पीएम केयर्स फंड के लिए कोरोना वायरस के क्राइसिस के चलते। वहीं वर्कर्स और पुलिसमैन को काम करते देखते वक्त akshay kumar काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हुए और उनके लिए थाउजेंड रिस्ट बैंड्स डोनेट करे जो डिटेक्ट करेगा कि कोरोना वायरस पेशेंट्स कौन-कौन है। akshay kumar को इस क्राइसिस में काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट करते देखा जा रहा है। हाल ही में अमेज़न प्राइम पर सीरीज Paatal Lok स्ट्रीम हुई थी। वहीं स्ट्रीम होने से पहले इस सीरीज का काफ़ी ज़्यादा हाइप मचा हुआ था। इस सीरीज को अनुष्का शर्मा ने प्रोड्यूस किया है। कहा जा रहा था कि ये series Netflix series Sacred Games जैसा है। वहीं इसके रिव्यूज काफ़ी ज़्यादा अच्छे बताए जा रहे हैं। इस सीरीज ने अपने आप को आउटडन किया है पूरी तरीके से। कल ही ये अनाउंसमेंट हुई थी कि आयुष्मान खुराना और अमिताभ बच्चन की मूवी गुलाबो सिताबो अमेज़न प्राइम पर रिलीज होने वाली है। वहीं अब विद्या बालन की फिल्म शकुंतला देवी भी अमेज़न प्राइम पर रिलीज हो रही है। इसका एक पोस्टर सामने आया है, लेकिन उसमें रिलीज डेट सामने नहीं आई है। जब हमें पता चलेगा कि अमेज़न प्राइम पर ये कब रिलीज हो रही है। Kiara Advani को हम नेक्स्ट लक्ष्मी बॉम्ब और इंदू की जवानी में देखेंगे। वेल, इंदू की जवानी में Kiara Advani एक डेटिंग ऐप का एक्सपेरिमेंट करते हुए दिखाई जाएंगी। वहीं रियलिटी में Kiara Advani ने कहा कि वो काफ़ी ज़्यादा रोमांटिक और लवेबल है और वो काफ़ी ज़्यादा ओल्ड स्कूल भी है और ओल्ड स्कूल रोमांस में विश्वास रखती हैं। कियारा ने कहा कि उनको अगर कोई ओल्ड स्कूल रोमांस की तरह से वू करे तो वो शायद उस तरीके से काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेस हो सकती हैं। टेलीविजन एक्ट्रेस और बॉलीवुड एक्ट्रेस Mouni Roy को हम नेक्स्ट फिल्म ब्रह्मास्त्र में देखेंगे। इस फिल्म में आलिया भट्ट और रणबीर कपूर मेन लीड्स में नजर आएंगे। वहीं हाल ही में एक इंटरव्यू में Mouni Roy ने कहा कि आलिया भट्ट और रणबीर कपूर जब एक साथ स्क्रीन पर आते हैं तो धमाका हो जाता है। मोनी ने कहा कि they are fire on screen. पहली बार हम रणबीर और आलिया को ऑन स्क्रीन देखेंगे रोमांस करते हुए इन ब्रह्मास्त्र।
बॉलीवुड एक्ट्रेस sonakshi sinha ने अपने इंस्टाग्राम पर एक सेल्फी पिक शेयर की है। उसको उन्होंने कैप्शन किया, I don't remember any more what day it is. Lockdown से इतना बोर हो चुकी है कि उनको याद भी नहीं है कि कौन सा दिन है। इसी के चलते कई लोगों ने उनको ट्रोल किया और कहा कि रामायण कैरेक्टर्स याद नहीं है तो दिन कैसे याद होंगे। वहीं कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि सोनाक्षी डिप्रेस लग रही है क्योंकि सलमान खान ने उनको अपने वीडियो में चांस नहीं दिया। करीना कपूर ने अपने सोशल मीडिया पर अपने फैंस और फॉलोअर्स के साथ एक छोटा सा वीडियो शेयर किया। इस क्लिप में हम देख सकते हैं कि करीना कपूर ने एक होम मेड मास्क लगाया है। वेल, ऐसा लगता है कि इन दिनों लॉकडाउन के चलते करीना कपूर अपने स्किन को ट्रीट कर रही हैं होम केयर रेमेडीज से। ये एक टर्मरिक बेसन का पैक लग रहा है। आजकल हर सेलिब्रिटी एक्ट्रेस का फेवरेट वर्कआउट है पिलाटेस वर्कआउट। वहीं भूमि पेडनेकर ने एक वीडियो शेयर की है अपने पिलाटेस वर्कआउट से। ये एक पुरानी वीडियो है। इस वीडियो को देखकर ऐसा लग रहा है कि भूमि अपने वर्कआउट्स काफ़ी ज़्यादा मिस कर रही हैं, स्पेशली अपने पिलाटे क्लासेस। इसीलिए उन्होंने ये वीडियो शेयर की है। एज वो घर में तो पिलाटे क्लासेस नहीं कर सकती मशीन्स के साथ, लेकिन थोड़ा बहुत वर्कआउट करते हुए उन्हें घर पे तो देखा जा रहा है।
आज के लिए इतना ही। latest bollywood news और हॉट गॉसिप के लिए सब्सक्राइब करें Mayapuri Cut.